आइए शुरू करते हैं हम लोग अपना preposition का अगला एक्सरसाइज, एक्सरसाइज नंबर 11। इसके पहले हम लोगों ने एक्सरसाइज नंबर 10 तक पढ़ा था, जितने भी, जितना भी टॉपिक पढ़ा था वो सारे इंपॉर्टेंट्स थे और अब हमें सारा इंपॉर्टेंट था और अब हम जो पढ़ने वाले हैं वो है एक्सरसाइज नंबर 11। किसी भी टॉपिक को हल्के में नहीं लेना है क्योंकि सारे इंपॉर्टेंट, सारे जो टॉपिक हैं वो सारे इंपॉर्टेंट हैं। अब मैं आपको जो बताने वाला हूँ, अब मैं जो आपको एक्सरसाइज कराने वाला हूँ, उस एक्सरसाइज को करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा रूल बताना चाहता हूँ। उस रूल को जानने के बाद आज का जो एक्सरसाइज नंबर 11 है वो आप आसानी से हल कर लोगे। सारे क्वेश्चन एकदम आराम से सॉल्व हो जाएंगे और एग्जाम में, एग्जाम में पक्का है कि एक नंबर या दो नंबर का आपको इस टॉपिक से, एक्सरसाइज नंबर में, एक्सरसाइज नंबर 11 में जितना भी टॉपिक है, जितने भी क्वेश्चंस हैं, उसमें से एक या दो नंबर का पक्का आने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं। आपको ये पहले मैंने बताया भी होगा और अगर नहीं बताया तो आप ध्यान से सुनो। Preposition जो होता है, preposition क्या होता है? इन, ऑन, एट, ओवर, इन सारी चीज़ों को ही तो preposition कहते हैं। तो अब देखो ध्यान से, preposition के बाद कभी भी कोई नाउन या प्रोनाउन आता है, कोई भी नाउन या प्रोनाउन आता है। अभी मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स देकर के समझाऊंगा। तो कभी भी preposition के बाद कोई नाउन या प्रोनाउन आता है, ये मैंने पीछे की वीडियोस में कहीं ना कहीं चर्चा ज़रूर किया था और अगर आपको याद नहीं भी आ रहा तो मैं आज आपको फिर से बता रहा हूँ। Preposition के बाद कोई ना कोई नाउन या प्रोनाउन ज़रूर आता है, या अगर वर्ब आ जाए तो उस वर्ब को आईएनजी फॉर्म में बदलना पड़ता है। यही आपको दोस्तों इस एक्सरसाइज नंबर 11 के लिए सीखना है कि preposition के बाद कभी भी कोई नाउन या प्रोनाउन आता है। अच्छा, नाउन क्या होता है? राम, श्याम, सीता, गीता, मोहन, सोहन, दिल्ली, बम्बई, ये सब क्या है? ये सब नाउन है। और प्रोनाउन क्या है? तो नाउन के जगह पे जो शब्द आता है वो प्रोनाउन है, जैसे ही है, शी है, तो ये सब प्रोनाउन होते हैं। आपको सीखना ये है, आपको दो चीज़ें आपको सीखनी है। पहला बात तो ये कि अगर नाउन आया preposition के बाद कोई दिक्कत नहीं, एकदम सही है, ठीक है। आज मैं बता दे रहा हूँ ताकि आपको आगे एक्सरसाइज में या कभी भी मॉडल पेपर में एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस मिले तो आप आसानी से सॉल्व कर लो। ध्यान से सुनना है आपको, नोट बना के लिखना है। पहले तो आप ये लाइन लिख लो कि preposition के बाद नाउन आता है या प्रोनाउन आता है या वर्ब का आईएनजी फॉर्म आता है, ठीक। अब आपको सीखना क्या है वो आप समझो। Preposition के बाद अगर नाउन आए कोई दिक्कत नहीं, राम, श्याम, सीता, गीता, कोई दिक्कत नहीं, एकदम सही है। लेकिन अगर प्रोनाउन आए तो आप लिख लो कि वो प्रोनाउन ऑब्जेक्टिव केस में होना चाहिए। किस केस में होना चाहिए? ऑब्जेक्टिव केस में होना चाहिए। मतलब अगर preposition के बाद जैसे टू, इन, एट, ऐसे कुछ जितने भी preposition होते हैं, यदि preposition के बाद प्रोनाउन आ जाए तो प्रोनाउन किस केस में होना चाहिए? ऑब्जेक्टिव केस में होना चाहिए। अभी ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है भाई? जैसे आई अगर रहेगा तो आपको मी करना पड़ेगा, मी उसका ऑब्जेक्टिव केस है। अगर ही एग्जाम में दे दे तो आपको हिम करना पड़ेगा, ठीक है। आपको इतना तो पता ही होगा ऑब्जेक्टिव केस के बारे में। जैसे शी है तो शी का क्या होता है? हर होता है।
वी का क्या होता है? अस होता है। दे का क्या होता है? दे का होता है देम, ठीक है। तो आपको ये याद रखना होगा कि कभी भी preposition के बाद अगर नाउन आए तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर प्रोनाउन आए तो वो प्रोनाउन होना चाहिए ऑब्जेक्टिव केस में। ऐसे क्वेश्चन मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। और अगर वर्ब आ जाए, और अगर वर्ब आ जाए तो पहली बात तो ये गलत हो जाएगा, वर्ब नहीं आना चाहिए, नाउन या प्रोनाउन आना चाहिए। और अगर वर्ब आ जाए तो आप उसमें क्या जोड़ दोगे? आईएनजी जोड़ दोगे। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये वर्ब में आईएनजी जोड़ना अंग्रेजी में कहलाता है जीरंड। क्या कहलाता है? जीरंड। और इसी को लोग नाउन भी कहते हैं, ग्रामर में इसे नाउन कहा गया है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि preposition के बाद अगर नाउन आए ठीक, प्रोनाउन आए तो उसका ऑब्जेक्टिव केस, लेकिन अगर वर्ब आ जाए तो उसको आईएनजी जोड़ करके बदल देते हैं और उस आईएनजी को कहते हैं जीरंड, और वो जीरंड ही नाउन का काम करता है, उसे ग्रामर में उसे नाउन कहा गया है। जैसे मैं आपको बता दूं, अगर आपसे कोई कहे कि प्ले को आप नाउन बनाओ तो आप कहना सिंपल है भाई, जीरंड बना दो। तो जीरंड कैसे बनता है? प्लेइंग, ठीक है। तो किसी भी क्रिया को अगर नाउन बनाने को कोई कोई कहता है तो आप उसमें आईएनजी जोड़ दो। और हिंदी क्या निकलती है? ना नेनी। प्लेइंग का हिंदी है खेलना, देखो ना नेनी आया। जैसे अगर आपसे कोई कह दे कि ड्रिंक मतलब होता है पीना, शराब पीना भी होता है, तो ड्रिंक का अगर कोई पूछे आपसे कि इसको नाउन बनाओ, क्या बनाओ? नाउन बनाओ, तो आप क्या करोगे? आप कहोगे ड्रिंकिंग, जिसे हम लोग जीरंड फॉर्म कहते हैं, जीरंड फॉर्म कहते हैं, और ये नाउन का काम करता है, ठीक है। तो अभी इसको डिटेल में नहीं समझना है, अभी मैंने जो बताया वो आप समझो कि preposition के बाद अगर नाउन आए तो ठीक, प्रोनाउन आए तो वो ऑब्जेक्टिव केस में होना चाहिए, ठीक है। मतलब ही रहेगा तो हिम करना पड़ेगा, सी रहेगा तो हर करना पड़ेगा, दे रहेगा तो देम, और यू रहेगा तो दोस्तों यू का ऑब्जेक्टिव केस यू ही होता है, आपको पता होगा, यू का ऑब्जेक्टिव केस यू ही होता है, कोई दिक्कत नहीं है। और इट का भी ऑब्जेक्टिव केस इट ही होता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। बाकी ही रहेगा तो हिम करना पड़ेगा, सी रहेगा तो हर करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर वर्ब आ जाए तो, तो उसमें क्या जोड़ दोगे आप? आईएनजी फॉर्म जोड़ोगे, क्लियर है। ईट रहेगा तो ईटिंग करना पड़ेगा, गो रहेगा तो गोइंग करना पड़ेगा। चलो ये तो बेसिक टॉपिक था हमारा। अब आप देखो, आपने तो ये पढ़ाई है कि कई बार preposition में हमें रटना पड़ता है कि इसके बाद इन आता है तो इसके बाद ऑन आता है। आपने देखा होगा कि बहुत बार हम preposition के पीछे एक्सरसाइजेज में हम लोगों ने देखा है कि पर्टिकुलर वर्ड्स के साथ कोई स्पेशल preposition फिक्स्ड है कि इसके बाद यही आता है। जैसे आपने पढ़ा है कि अफ्रेड है जो वर्ड है ना, अफ्रेड जिसका हिंदी होता है भयभीत, इसके बाद ऑफ आता है, तो ये आपको रटना पड़ता है कि अफ्रेड के बाद ऑफ आएगा। ऐसे बहुत सारे वर्ड्स आपने पढ़ा है जिसके बाद आपको रटना पड़ा है। जैसे कल ही आपने पढ़ा होगा इनोसेंट के बाद भी क्या आता था, ऑफ आता था। तो दोस्तों आपको कई बार चीज़ें रटनी पड़ती है। तो आपको मैं बता दूं कि यहाँ पर मैंने आपके सामने कुछ वर्ड लिखे हैं और ये एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। चाहे आप किसी लेवल का एग्ज़ाम दो, चाहे आप सीजीएल लेवल का ही एग्ज़ाम देने जा रहे हो, मेंस देने जा रहे हो, आपको ये क्वेश्चन ज़रूर मिल जाएंगे इस टॉपिक से। तो बहुत ही चुनिंदे तरीके से मैंने पूरा कलेक्शन लाया है, ठीक है।
तो अभी ध्यान से समझना इसमें समझने लायक क्या चीज़ है, ठीक है। अब देखो आप, ये जो वर्ड लिखा है ना, ये यही देखना है आपको। ये जो मैंने पांच शब्द लिखा है ना, इन पांचों की आप हिंदी जान लो। एकस्टम्ड की हिंदी होती है आदि होना। आदि होना का मतलब किसी चीज़ का आदत होना, ठीक है, आदि होना, ठीक है। एडिक्टेड का भी यही हिंदी है, सेम हिंदी, आदि होना। हैबिचुएटेड का भी हिंदी वही है, आदि होना। और यूज्ड का भी हिंदी वही है, आदि होना। अच्छा, ये अनयूज्ड है तो ये यूज्ड का में अन लगा है ना, तो इसका मतलब है आदि नहीं होना। तो ना मतलब चाहो तो आप नॉट यूज्ड भी कह सकते हो, लेकिन नॉट को अनयूज्ड का है। अच्छा, अनअकस्टम्ड नहीं होता है, अनएडिक्टेड नहीं होता है, तो बस इसको ध्यान देना। यूज्ड का मतलब आदि होना और अनयूज्ड माने आदि नहीं होना। तो आपको समझना ये है कि ये जब भी सेंटेंस में आएगा, एक सब्जेक्ट आएगा और एक बी की क्रिया आएगी, फिर एक कस्टम्ड आएगा, और इनके साथ preposition क्या लगता है, टू लगता है। आपको यही थोड़ा ध्यान देना है। अब देखो ये बी की क्रिया क्रिया क्या है मैं अभी आपको बताता हूँ। पहले आप इधर देखो, इन पांचों की हिंदी आप समझ चुके हो, आदि होना, आदि होना, आदि होना, आदि होना, और इसका आदि नहीं होना। अच्छा, ये जो preposition फिक्स्ड लिया है ये क्या है, टू है। चलो भाई ये भी हो गया। तो आपको सीखना ये है यहाँ पे कि अगर इसके बाद कोई नाउन आया तब तो ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं, राम श्याम सीता गीता कुछ भी आए। लेकिन अगर इसके बाद प्रोनाउन आया तो आपको तो पता है कि प्रोनाउन आएगा preposition के बाद तो हम ऑब्जेक्टिव केस रखते हैं। चलो भाई ये भी ठीक है, लेकिन इसमें आता क्या है मेन वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इसके बाद आता है एग्जाम में वर्ब का पहला रूप, जैसे गो, प्ले, ईट, डांस। लेकिन आपको पता है कि preposition के बाद कभी भी वर्ब का कौन सा फॉर्म आता है, आईएनजी फॉर्म आता है। तो अगर आपके सामने we one दे दे तो आप उसे काट दीजिएगा, आप क्या करोगे, वी आई एन जी फॉर्म कर दोगे। यही आपको स्पेशली सीखना है इसमें, ठीक है। हिंदी आप समझ ही चुके हो। तो स्पेशली इसके बाद नाउन आता है, प्रोनाउन आता है, लेकिन खास तौर से एग्जाम में पूछता क्या है, वर्ब, तो आप उसको आईएनजी फॉर्म कर दोगे। अगर आपसे कोई पूछे कि ये वर्ब का आईएनजी फॉर्म ग्रामर से क्या है, तो आप कहिएगा कि ये नाउन है। वर्ब का आईएनजी फॉर्म को नाउन कहते हैं, ठीक है। और preposition के बाद हमेशा नाउन या प्रोनाउन आता है। वर्ब आ जाए तो उस वर्ब को नाउन बनाना पड़ता है। वर्ब को नाउन कैसे बनाए, आईएनजी जोड़कर। अच्छा दोस्तों, अब मैं आपको बता दूं कि ये बी की क्रिया क्या है। बी की क्रिया का मतलब होता है इज एम आर। बी की क्रिया का मतलब होता है is, am, are, was, were, यही सब क्रिया कहलाती है बी की क्रिया। बीन, ये सब क्रिया बीन, ये सारी चीज़ें बी की क्रिया कहलाती है। अभी मैं आपको एग्जांपल से क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि व्हाट इज़ बी की क्रिया, तो आप समझा समझा देना is, am, are, was, were, been, ये सारी चीज़ें बी की क्रिया है, ठीक है।
तो ये स्ट्रक्चर में आपको दिखेगा, स्पेशली ये सारी चीज़ें दिखेंगी आपको, ठीक है। तो आप इसके बाद टू लगाना और इसके बाद I N G form लगाना। अगर वर्ब आए तो, नाउन प्रोनाउन, प्रोनाउन आए तो कोई दिक्कत नहीं। जैसे एग्जांपल देखो आप, I am addicted to alcohol, देखो आई सब्जेक्ट हो गया, एम बी की क्रिया हो गई ना, is M R he be की क्रिया है, और I am addicted मैं आदी हूँ, टू, देखो भाई टू preposition लिया है, और अल्कोहल, अल्कोहल का मतलब होता है शराब, तो यहाँ पे शराब जो है ना ये नाउन है, ये वर्ब नहीं है कि आप I N G जोड़ोगे, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, एकदम सही है। नाउन या प्रोनाउन आना चाहिए, आया है नाउन, तो मैं शराब का आदी हूँ। जैसे he is accustomed, देखो ही आया, इज आया, और एक कस्टम्ड आया, और ये टू लिए, ले लिया preposition, और म्यूज़िक नाउन है, म्यूज़िक तो नाम है किसी चीज़ का, तो ये संगीत, तो वह संगीत का आदी है, एकदम सही। अभी एग्जाम्पल देखो, she is used to Facebook, मतलब देखो सी सब्जेक्ट हो गया, इज बी की क्रिया हो गई, यूज्ड टू आ गया, और फेसबुक, फेसबुक नाम है भाई, तो आदि, तो वह आदि है फेसबुक की। लेकिन दूसरा एग्जाम्पल देखो इसमें, she is unused to Facebook, मतलब वह आदि नहीं है फेसबुक की, एकदम सिंपल। जैसे I am habituated to sad songs, sad songs हो गया हमारा नाउन, भाई किसी चीज़ का नाम है ना, तो मैं आदी हूँ सैड सॉन्ग्स का, ठीक है। लेकिन अभी आप ध्यान से देखो, I am accustomed to, to, to के बाद प्ले अगर रहता तो ये गलती होता है, तो देखो दोस्तों यहाँ पे क्या किया है, प्लेइंग किया है। अगर वर्ब आ जाए तो उसमें आप I N G जोड़ोगे, ठीक है ना। इन वर्ड के बाद टू आए और इसके बाद वर्ब आए तो उसमें I N G जोड़ोगे आप। तो आई सब्जेक्ट हो गया, एम बी की क्रिया हो गई, बी की क्रिया हो गई, और एक कस्टम्ड का हिंदी आदि, ये टू लेता है, लिया है, और इसके बाद अगर नाउन आए तो ठीक, प्रोनाउन आए तो ठीक, लेकिन वर्ब आए तो I N G form, तो हमने I N G कर दिया। हिंदी क्या है, मैं आदी हूँ खेलने का। दोस्तों एकदम एग्जाम में हूबहू आता है, इसलिए ध्यान देना है। अगला है कि she is addicted to drinking, मतलब वह आदी है ड्रिंकिंग का, मतलब शराब पीने की आदी है, ठीक है। अब एक मैं नोट बता रहा हूँ, ध्यान से देखो प्यारे बच्चों, आपको नोट में जो बताने जब वाला हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है। ऊपर जितना भी आपने पढ़ा उस सब की हिंदी क्या थी, आदि होना, लेकिन यहाँ पे नोट में देखो ध्यान से, अगर आपको सब्जेक्ट के बाद बी की क्रिया न दिखे, बी की क्रिया न दिखे, आपने पढ़ा था ना बी की क्रिया, जैसे मैं आपको दिखा दूँ, देखो यहाँ पर बी की क्रिया थी, आप ध्यान से देखो इस रूल को, देखो इस रूल को, subject plus be plus use to, देख रहे हो ना आप, तो और वही चीज़ आप इसमें देखो नोट में, यही चीज़ थोड़ा समझना है, subject plus use to plus V one. अब ध्यान से देखना, अगर सब्जेक्ट के साथ इज एम आर यानी बी की क्रिया आया हो तब तो आप यूज टू के बाद I N G लगा रहे थे ऊपर, लेकिन बस एक स्पेशल बस यूज टू के लिए ही ये रूल है कि अगर सब्जेक्ट के बाद बी की क्रिया न आए, बी की क्रिया न आए, यूज टू आए, तो अब आप वर्ब का पहला रूप लगाना सिंपल, सिंपल वर्ब का ही पहला रूप आता है हमेशा और हमेशा, कोई नाउन प्रोनाउन नहीं, सिर्फ वर्ब का पहला रूप। और हिंदी क्या निकलेगी, तो हिंदी निकलेगी करता था, करता था, ये हिंदी है। ऊपर निकलेगी हिंदी आदि और यहाँ पे निकलेगा करता था। जैसे आई, देखो आई के बाद कोई बी की क्रिया नहीं है। आई यूज टू डांस, देखो डांस वर्ब का पहला रूप है। आई, आपके दिमाग में आ रहा होगा कि भाई टू के बाद भी वन आता है, तो यहाँ, यहाँ पर भी वन आप लगाओ, लेकिन यही रहता I am used to, तब ये डांसिंग होता और हिंदी निकलता कि मैं नाचने का आदी हूँ। जैसे आई यूज टू प्ले, मैं खेलने का आदी हूँ, ये नहीं निकलेगा हिंदी, इसका हिंदी निकलेगा कि मैं खेला करता था, क्योंकि इस स्ट्रक्चर का हिंदी क्या है, करता था, ठीक है। तो बस बी की क्रिया का खेल है। अगर बी की क्रिया दिखेगी सब्जेक्ट के बाद तब I N G लगाओगे, वो भी सिर्फ यूज टू के लिए ही है ये। ही यूज टू सिंग, इसका हिंदी क्या है, वह गाया करता था। लेकिन अगर यही रहता ही इज़, यहाँ पे अगर इज होता प्यारे बच्चों, तब हिंदी निकलता है he is use to singing, यहाँ पे सिंगिंग भी हो जाता और हिंदी निकलता है कि वह गाने का आदी है। अगला example he use to jump, Hindi क्या है, वह कूदा करता था, वह कूदा करता था, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अगर यूज टू के बाद, सॉरी, अगर ये यहाँ पे ही के बाद इज रहता या वाज रहता, कुछ भी रहता बी की क्रिया, तब ये I N G में बदल जाता, जंपिंग। क्लियर है, जंपिंग। तो बस ये यूज टू के लिए ही रूल था स्पेशली कि यूज टू के बाद भी वन भी आता है, लेकिन कब, जब सब्जेक्ट के बाद कोई बी की क्रिया न आए। लेकिन अगर सब्जेक्ट के बाद बी की क्रिया आए तो यूज्ड हो, चाहे अनयूज्ड हो, चाहे हैबिचुएटेड हो, चाहे एडिक्टेड हो, चाहे एकस्टम्ड हो, उसके बाद टू आता है और इसके बाद वर्ब अगर आ जाए तो उसमें I N G form जोड़ते हैं। लेकिन अगर इसमें ये बी की क्रिया नहीं रहती, सिर्फ यूज्ड में, तब आप इसके बाद क्या लगाते हैं, भी वन। यही सीखना था इसमें, ये मैंने नोट बता दिया आपको, आप ये नोट लिख लो कि subject plus use to plus V one, Hindi क्या है, करता था, करता था, ठीक है। आई यूज टू डांस, मैं नाचा करता था। आई यूज टू प्ले, मैं खेला करता था। ही यूज टू सिंग, वह गाया करता था। ही यूज टू जंप, वह कूदा करता था। आइए प्रश्नों को देखते हैं अब, बहुत सिंपल आता है। मुकेश इज एकस्टम्ड, देखो इज की क्रिया है ना, बी की क्रिया। मुकेश आदि है डैश डांसिंग, नाचने का, बोलो होगा क्या, बाई ऑन टू ओवर, क्या हो सकता है भाई, आपने रटा था ना एकस्टम्ड के बाद टू आता है, लगाओ C. He is addicted dash smoking, बताओ होगा क्या, देखो स्मोकिंग किया है एनजी फॉर्म, एडिक्टेड क्या लेता है, टू लेता है, आसानी से हो जाएगा। अभी देखो प्यारे बच्चों यहाँ पे राम इज यूज्ड, देखो इज लगा है ना, यानी हमारा ऊपर वाला मेन रूल है, नोट वाला नहीं है ये। हिंदी क्या है, राम आदि है डैश वर्किंग हार्ड, देखो I N G work में I N G जोड़ा है क्योंकि वर्क वर्ब है, तो वह मेहनत करने का आदि है। क्या होगा answer, to on off for, क्या होगा ए।
अब देखो आ गया हम लोग का मेन चीज़, सुरेश इज एडिक्टेड, सुरेश आदि है टू। अब देखो प्यारे बच्चों, कई बच्चे यहीं पे मिस्टेक करते हैं, उनको लगेगा कि जब टू दिया है तो ड्रिंक होगा। जी नहीं, टू यहाँ पर preposition है और preposition के बाद वर्ब आता है तो उसमें आईएनजी जोड़ना पड़ता है नाउन बनाने के लिए। चार ऑप्शन है, ड्रिंक है, ड्रिंकिंग है, ड्रिंक्स है और टू ड्रिंक है। होगा क्या? तो भाई स्ट्रक्चर में भी पढ़े हो, सब्जेक्ट प्लस बी की क्रिया plus addicted plus to plus noun या प्रोनाउन, या अगर वर्ब आ जाए तो आईएनजी फॉर्म। तो होगा क्या? बी। सुरेश शराब पीने का आदी है। अगला है कि मुन्ना इज अनयूज्ड। अनयूज्ड का हिंदी क्या मैंने बताया था? तो यूज्ड का मतलब होता है आदि, अन लग गया तो आदि नहीं होना। तो मुन्ना इज अनयूज्ड, मुन्ना आदि नहीं है। डैश कुकिंग, खाना पकाने का आईएनजी फॉर्म है, क्योंकि preposition के बाद, क्योंकि preposition के बाद हमें लगाना है आईएनजी फॉर्म वर्ब का। तो बताओ क्या होगा इसका आंसर? चार ऑप्शन है, बाई ओवर टू ऑन, तो आंसर होगा टू, सी नंबर। थोड़ा सा ये अलग से दे दिया, लेकिन शुरू में मैंने चर्चा किया था, ये क्वेश्चन आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आर यू रियली अफ्रेड, क्या आप सच में भयभीत हैं घोस्ट, भूतों से? क्या आप सच में भूतों से मतलब अफ्रेड होते हैं, भयभीत होते हैं, डरते हैं? इन बाई ओवर ऑफ होगा क्या? तो भाई मैंने आपको शुरू में ही बता दिया था, रटने वाला है। अफ्रेड क्या लेता है? ऑफ लेता है, तो आप भर दो ऑफ। प्यारे बच्चों एकदम अभ्यास करना, नोटबुक में ज़रूर लिखना चीज़ों को, नहीं तो भूल जाओगे। ऐसे उड़ते उड़ते नहीं पढ़ लेना, अभ्यास करना है तो मतलब अभ्यास करोगे तो ही सारी चीज़ें दिमाग में बैठी रहेंगी, और नोट में लिख करके पढ़ना, सीरियस होकर पढ़ना। लो आ गया भाई फिर से, सीता इज एकस्टम्ड, सीता आदि है, डैश कुकिंग, क्या होगा भाई? तो लगाओ टू, क्लियर है। आठ नंबर आप लिख लो, वेरी इंपॉर्टेंट, आज का पूरा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Accede, he acceded my request, question हूबहू आता है एग्जाम में, इसलिए बता रहा हूँ। कुछ कुछ चीज़ें रटनी है, कुछ कुछ चीज़ें समझनी है, ठीक है। तो इसमें जो एक्सीड लिखा है ना, पहले इसकी हिंदी आपको पता होना चाहिए। एक्सीड का हिंदी इसमें डी जोड़ दिया ना, क्योंकि पास्ट बनाना होगा उसने, तो एक्सीड की पहले हिंदी जानो, स्वीकार करना, स्वीकार करना, एक्सीड का हिंदी है स्वीकार करना, तो हिंदी क्या निकलेगा? तो he acceded dash my request, उसने मेरे रिक्वेस्ट को स्वीकार किया। टू एट फॉर बाई क्या होगा? तो मैं आपको रूल बता दूं, बहुत बहुत फेमस है ये क्वेश्चन, बहुत फेमस। एक्सीड preposition टू लेता है, क्या लेता है? टू लेता है, एक्सीड टू, स्वीकार करना। अच्छा एक दिन आपको मैंने पढ़ाया था अबाइड बाय, याद है आपको? अबाइड बाय का मतलब पालन करना, ये भी बहुत फेमस है, अबाइड बाय पालन करना, और यहाँ पे एक्सीड टू है, ठीक है।
तो he acceded to my request, ठीक है। आपको एक और चीज़ बता दूं, अगर आ जाता है मान लो कंप्लाई, तो कंप्लाई विद लेता है और इसका भी हिंदी स्वीकार करना, ठीक है, स्वीकार करना। तो एक्सीड, एक्सीड क्या ले लिया, टू ले लिया और कंप्लाई विद ले लिया, स्वीकार करना, ये भी स्वीकार करना। तो दोनों फेमस एग्जाम के लिए, तो आप लिख लीजिएगा, ठीक है। अगला है सोनू इज एडिक्टेड, सोनू आदि है स्मोकिंग, धूम्रपान करने का। एन जी फॉर्म लगाया हूँ, क्यों लगाया हूँ जानते हो आप। तो होगा क्या, नौ का सी। अगला प्रश्न है हमारा वी शुड अबाइड। अभी देखो प्यारे बच्चों, अभी मैंने ऊपर बताया ना पालन करना, अबाइड एकदम हूबहू ऐसी क्वेश्चन ही आते हैं, एकदम फेमस है। अबाइड बाई का हिंदी क्या मैंने बताया था, पालन करना, ठीक है, पालन करना। लिख लो आप, अबाइड बाई का हिंदी पालन करना, पीछे भी बता चुका हूँ। और मैं, मैंने कहा था आपसे कि मैं क्वेश्चंस को रिपीट करता हूँ ताकि आप मतलब चीज़ों को भूलो नहीं, आप हमेशा अभ्यास करते रहो तो आपको हमेशा ये याद हो जाएंगे। तो we should abide dash the rules, हमें नियमों का पालन करना चाहिए, क्या होगा, सी होगा, ठीक है। तो चलो थैंक यू, हाँ अभ्यास करते रहना।